हेलो दोस्तों, जय हिंद, राधे राधे। जो मज़ा अपने दम पर सफल होने में है वो मज़ा करोड़ों अरबों की दौलत बनने में भी नहीं आता है। दोस्तों, कल अपन ने कोडेड रिलेशनशिप के दो क्वेश्चन और टाइप बाकी रह गई थी। आज अपन कोडेड रिलेशनशिप वाली टाइप को कंप्लीट करेंगे, जो अपने ब्लड रिलेशनशिप की लास्ट टाइप है। इसके बाद नेक्स्ट क्लास में अपन blood relation से संबंधित इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पर चर्चा करेंगे। आज लास्ट टाइप को और देख लेते हैं। देखो, कोडेड रिलेशन, कोडेड रिलेशन का पहला क्वेश्चन आपके लिए स्क्रीन पर आ चुका है और इसे ध्यान से देखिए और सोल्व कीजिए। देखिए पहला क्वेश्चन क्या है, ए डॉलर बी का अर्थ, ए डॉलर बी का अर्थ यानी ए बी की पुत्री है। A not equal to B का अर्थ ए बी का पुत्र है। ए परसेंटेज बी का अर्थ ए बी का पिता है। ए स्टार बी का अर्थ ए बी की बहन है। यानी कि इस क्वेश्चन में अपन को पहले चार स्टेटमेंट दिए हुए हैं और इन स्टेटमेंट की हेल्प की सहायता से अपन को दो क्वेश्चन दिए हुए हैं, इनको सोल्व करना है। देखो पहला क्वेश्चन क्या पूछा गया है, टी एच का बाई है। अपन को चेक करना है कि इन चारों ऑप्शन में से टी एच का बदर है, ये कौन सा ऑप्शन इसके लिए करेक्ट होगा। देखो बारी बारी से अपन इन चारों ऑप्शन को चेक करेंगे, जो भी ऑप्शन टी एच का बदर शो करेगा वही अपना आंसर करेक्ट होगा। तो देखिए पहले ऑप्शन को ही अपन चेक करके देख लेते हैं। देखो क्या दे रखा है, एच परसेंटेज के, और एच परसेंटेज के इसका मतलब क्या है कि एच के का पिता है, यानी कि एच किसका पिता है, एच के का पिता है, यानी कि के के फादर किसको बनाया गया है, एच को बनाया गया है। फिर उसके बाद क्या कहा है कि टी स्टार एच, यानी कि टी स्टार एच का मतलब क्या है, टी एच की सिस्टर है, टी एच की सिस्टर है, यानी कि टी किसकी सिस्टर है, एच की सिस्टर है। अब इससे अपन को डिफाइंड हो रहा है क्या, टी एच का बदर है। देखो टी एच का बदर है, टी किसका बदर है, एच का, नहीं टी एच का बदर नहीं है, टी एच की सिस्टर है, यानी कि ये वाला ऑप्शन तो क्रॉस।
अब देखते हैं, फर्स्ट चेक किया है तो फोर्थ चेक भी कर लेते हैं। ऐसा जरूरी नहीं है कि अपन फर्स्ट चेक करें, फिर सेकंड चेक करें, फिर थर्ड चेक करें या फोर्थ, अपनी इच्छा अनुसार। देखो इसमें अपन को बताना है बदर, और बदर वाले ऑप्शन को चेक करना, यानी कि मेल, मेल कैंडिडेट आ रहा है और मेल कैंडिडेट कैंडिडेट में स्टेटमेंट में भी अपन को मेल कैंडिडेट को ही देखना है। देखो इसमें आ रहा है पुत्र और इसमें आ रहा है फादर। अब देखो एक तो सन और फादर यानी कि नॉट इक्वल टू और एक परसेंटेज वाला कोडेट आ रहा है। तो देखो परसेंटेज वाला कोडेट किसमें है, इसमें है। और तो देखो इसको चेक कर लेते हैं पहले ताकि अपना आंसर आसानी से मिल जाए। देखो टी परसेंटेज के, टी परसेंटेज के का मतलब है कि टी के का फादर है। टी किसका फादर है, टी किसका फादर है, के का फादर है। तो के के फादर टी है ना। अब देखो उसके बाद क्या है, H star T. H star T का मतलब है कि एच टी की सिस्टर है। एच किसकी सिस्टर है, एच टी की सिस्टर है। अब अपन को क्या पता करना था कि टी एच का बदर है। इस ऑप्शन से क्या ये डिफाइंड हो रहा है कि टी एच का बदर है? हाँ हो रहा है ना, देखो हाँ। तो क्या आएगा, फोर्थ ऑप्शन करेक्ट, यानी कि इसका आंसर फोर्थ वाला होगा। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन इसी से क्या पूछा गया है कि एच स्टार टी और T is not equal to F और एफ परसेंटेज एल में, इसमें से डिफाइन करना है कि अपन को कि एच का एल से रिलेशन है, यानी कि एच का एल से क्या रिलेशन निकलेगा। अब देखते हैं, देखो एफ एल, एफ और एल में क्या रिलेशन दिया हुआ है, परसेंटेज। परसेंटेज कोड का मतलब क्या है कि एफ एल का फादर है। अब बताओ एफ एल का फादर यानी कि एल के फादर कौन है, एफ। ये लो एफ को एल का फादर बना दिया। अब देखिए T not equal to F, T not equal to F का मतलब क्या है कि टी एफ का सन, यानी कि टी को एफ का सन बनाना है, यानी कि इसका सन, यानी कि किसका सन, एफ का सन। और एफ का सन कौन है, टी। टी एफ का सन है, इसका मतलब एल का सिस्टर या ब्रदर भी होगा। अब देखो उसके बाद क्या है, H star T. H star T का अर्थ क्या है कि एच टी की सिस्टर है। एच किसकी सिस्टर है, एच किसकी सिस्टर है, टी की सिस्टर है, यानी कि एच सिस्टर है टी की। अब देखो अब अपन को क्या रिलेशन बताना है कि एच एल से संबंधित है। मैंने आपको बताया था कि जब भी से जिसके साथ जुड़ा हुआ है एल से, यानी कि एल एच को क्या कहेगा, तो एल एच को क्या कहेगा, ये कहेगा कि मेरी सिस्टर है। क्या है कि मेरी सिस्टर है। एल एच से बोलेगा, ए एल क्या बोलेगा एच को कि एच मेरी सिस्टर है। तो इसका आंसर क्या हुआ दोस्तों, सिस्टर, यानी कि अपना आंसर क्या आएगा, सिस्टर। ओके दोस्तों, इस स्टेटमेंट से ये दोनों ही क्वेश्चन पूछे गए थे। देखो इससे संबंधित एक और क्वेश्चन लेकर आया हूं आपके लिए। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन। अब देखो P cross P cross Q का अर्थ है पी क्यू का बदर है, और P माइनस क्यू का अर्थ है कि पी क्यू की सिस्टर है, P प्लस क्यू का अर्थ है कि पी क्यू की मदर है, और P परसेंटेज क्यू का अर्थ है कि पी क्यू का फादर है, यानी कि पी क्यू को ब्रदर, सिस्टर, मदर और फादर से कोडेड किया गया है और बी कोडेड किया गया है। और अपन से दो क्वेश्चन पूछे गए हैं, इनको चेक करना है कि इनमें से कौन-कौन से सही है। देखो इसका पहला क्वेश्चन अपन से पूछा गया है एम आर की पुत्री है, तो कौन सा सही है, यानी कि इन चारों ऑप्शन को अपन को बारी बारी से चेक करना है और ये बताना है कि इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन एम आर की पुत्री को शो करता है। तो देखिए दोस्तों, पहला क्वेश्चन है ना, इसका पहला ऑप्शन चेक करके देखते हैं। देखो डी क्रॉस एम, इसको उठाते हैं पहले, सबसे फर्स्ट बार इसको उठाएंगे डी क्रॉस एम, और डी क्रॉस एम का मतलब क्या है कि डी एम का बदर है। डी किसका बदर है, डी बदर है एम का। ये लो, एम का बदर डी को बना दिया, एम का बदर किसको बनाया, डी को बनाया, यानी कि डी एम का बदर है। अब देखो उसके बाद क्या दे रखा है, R percentage D, R percent percentage D, यानी कि आर डी का फादर है। आर किसका फादर है, डी का। डी के फादर कौन है, आर। ये लो डी के फादर बना दिए अपन ने आर। अब अपन से क्या पूछा, इससे ये शो हो रहा है क्या कि एम आर की पुत्री है। देखो एम, एम आर की पुत्री है, ये पुत्री तो नहीं है ना ही पुत्र है, क्योंकि इसमें अपन को शो नहीं किया है कि एम मेल है या फीमेल, यानी कि ये इसकी पुत्री भी हो सकती है और पुत्र भी हो सकता है। तो अपन नहीं कह सकते हैं कि ये कंफर्म रूप से इसकी पुत्री होगी, यानी कि अपन के पास पुत्र और पुत्री दोनों ही ऑप्शन आए हैं, इसलिए ये ऑप्शन नहीं होगा। देखते हैं अब सेकंड, सेकंड ऑप्शन को चेक करके देखते हैं, सेकंड ऑप्शन को चेक करके देखते हैं कि देखो second option R plus D cross M. अब देखो R D cross M, D cross M का मतलब क्या था? डी क्रॉस एम का मतलब था कि डी एम का बदर है। डी किसका बदर है? एम का बदर है। ये लो डी को एम का बदर बनाया। फिर उसके बाद क्या आया? R plus D. R plus D का मतलब क्या है कि आर डी की मदर है। आर किसकी मदर है? डी की मदर है, यानी डी की मदर कौन है? आर। ये लो आर डी की मदर हो गई। अब देखो इससे आर की पुत्री एम शो हो रहा है क्या? नहीं हो रहा है। इसी ऑप्शन में भी सेम कंडीशन अप्लाई हो रही है कि एम पुत्र भी हो सकता है और पुत्री भी हो सकती है। किसकी? आर की, है ना। अब देखो ये भी क्रॉस हो गया। अब अपन फोर्थ ऑप्शन को चेक करते हैं, क्योंकि फोर्थ ऑप्शन हो सकता है, देखते हैं होगा तो अपना आंसर करेक्ट हो जाएगा, नहीं होगा तो जो बचेगा वही अपना आंसर आएगा। अब देखो इसमें दे रखा है M minus T. M minus T का मतलब क्या है कि एम टी की सिस्टर है। एम किसकी सिस्टर है? टी की सिस्टर है, यानी टी की सिस्टर कौन है? एम। ये हो गया। अब देखो उसके बाद क्या है? आर प्लस एम। क्या है? आर प्लस एम. और आर प्लस एम का मतलब क्या है कि आर एम की मदर है। आर किसकी मदर है? एम की मदर है। एम की मदर किसको बनाना है? आर को बनाना है। अब देखो आर की पुत्री एम है, हाँ है, आ रहा है, आ रहा है। इसलिए अपन को क्या पूछा गया था कि एम आर की पुत्री है, कौन सा कथन सही है? तो कौन सा कथन सही होगा? फोर्थ वाला, यानी कि इसमें करेक्ट आंसर क्या होगा? डी होगा। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन इसी से क्वेश्चन नंबर दो इसका डब्ल्यू के का मामा है। चेक करके बताना है कि कौन सा ऑप्शन शो करता है कि डब्ल्यू के का मामा है। देखते हैं, बी वाले को उठाते हैं। देखो जे पर J percentage W, J percentage W का अर्थ क्या है कि जे डब्ल्यू का पिता है। जे किसका पिता है? डब्ल्यू का पिता है। ये लो जे को फादर बनाया डब्ल्यू का। अब देखो फिर क्या है के cross J. K cross J का मतलब क्या है? के जे का बदर है। के किसका बदर है? जे का बदर है, यानी कि के को बदर बनाना है किसका? जे का। अब अपन से क्या पूछा है, इसमें तो संभावना ही नहीं हो सकती कि के एम का मामा है, यानी कि सेकंड ऑप्शन गलत। अब देखते हैं तीसरे ऑप्शन को। देखो तीसरे ऑप्शन को चेक कर लेते हैं।
देखो तीसरे ऑप्शन को चेक कर लेते हैं कि J plus W, J plus W, J plus W का अर्थ क्या है? जे डब्ल्यू की माता है, जे डब्ल्यू की माता है, जे किसकी माता है? डब्ल्यू की, यानी कि डब्ल्यू की मदर कौन है? जे। ये लो जे को डब्ल्यू की मदर बना दिया, जे डब्ल्यू की मदर। उसके बाद क्या दिया हुआ है? के क्रॉस जे, के क्रॉस जे, यानी कि के जे का बदर है। के कौन है? जे का बदर। ये लो जे का बदर। अब देखो अपन से क्या पूछा है? के डब्ल्यू का मामा। देखो डब्ल्यू की मदर कौन है? जे, और जे, जे का बदर कौन है? के, यानी कि डब्ल्यू के के क्या लगेगा? मामा। यानी कि इन दोनों का जो रिलेशन है मामा भांजा का। किसका रिलेशन है? मामा भांजा, मामा भांजा। तो अपन से क्या पूछा गया है कि के डब्ल्यू का मामा है, तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? सी वाला ऑप्शन सही होगा। ठीक है दोस्तों, आज की टाइप कंप्लीट। अगला नेक्स्ट चैप्टर चलेगा अपना रैंकिंग टेस्ट। ओके, जय हिंद दोस्तों, राधे राधे।